आरो प्रतिरोप की बीज तेर्ट सो शिक्षकों का हुआ नियोजं, नगर निकम 85 तो नगर परिशद में हुआ 65 कच्छै जिला शिक्षा पताधिकारी संजेकोमार ने बताया कि कांसलिंग शान्तिपूंढंग से की गई वहीं काउंसलिंग की प्रक्रिया में शामिल होने वाले उम्मीदवारों को भी गाइडलाइन का सक्ती से पालम करते देखा गया शिक्षक नियोजन के लिए पहुचने वाले अभ्यदी मास्क पहन कर ही काउंसलिंग हौल के अंदर पहुच रहे थे केंदर पर थर्मल स्क्रीनिंग भी की जा रही थे वहीं नवगचिया नगर परिशत की उपाध्यक शबिशेक रमन टीन यादव ने पुनामा प्रताप नगर मुख्या प्रतिनिदी पर आरोप लगाया कि वो नियोजन में धांदली कराने के मनसूबे से अंदर जा रहे थे और लोगों का भी कहना हुआ कि चेयर्मेन का वॉलिंटियर पैसा लेंदेन की बात करता दिखा लोगों का कहना हुआ कि नियुक्ति निश्पक्ष और साफ सुत्रे तरीके से होनी चाहिए अगर कुछ गरबड़ी होगी तो हम लोग इसका पुर्जोर पिरोद करेंगे इसकी सफाई में एक्जेक्यूटिव अफसर सुमित्रा नंदर ने कहा कि पैसा लेकर कोई बहाली नहीं हो रही जो मुखिया अंदर आ गए थी उससे सकते हिदायत देकर बहार निकाल दिया गया शिक्षिक नियोजन का फिस्वच रूप से किया जा रहा है इसमें कोई धांदली वाली बात या पैसा लेने वाली बात नहीं है त्योंक्क नहीं रहा है रूप कुमार किका पुधिर कुमार देगा आतर वांदल नहीं कुले अगंक्राइश क कुले अगर परिष्ट उपाद देख उनको यहां से फोन आया कि चैर्मेन का जो है बोलेंटियर सब यहां पर है वो जो है पैसा तरसले लेंदेन कर रहा है यहां पर इसलिए हम आये और यहां पर हम जैसे आये वहां पर गेट पे मुख्या जो है कुनोमा परतापनगर परतिनी दी परभात कुमार वो जो है गेट पे सारे जितना भी कॉंसलर है उसको जा दिया के टॉर्चर करता था पैसा कर तो हम वहाँ पर उसका एथुराइज कुछ नहीं है तो हम लोग अल्ला किये तो निकल के भागा यहां से तो हमरा एक्के काना है कि जो होगा निश्पक्ष हो सारे बच्चे का भविष्ट जो है अपने हिसाब से बनाया है वो अपने मेरिट से बने है उनके साथ कोई धोखा धरी नहीं हो मेरा कहना यही है अगर जो गलत तरीके से कॉंसलिंग होगा तो इसका हम पुर्ण जोर बिरोद करेंगे जो था हम लोग तो टीचर के रूप में नीचे था लेकिन बाद में लोग पहचान किया कि वो मुख्या था तो उसको बाहर कर दिया गया अभी तक किसी का परिसालिया कि नहीं बाहली होगा अबता नाम क्या आप नाम किया हो पर्स्कोची वाफशा सुमित्रा नाम दोल्ड़ के आप कि आप आप